देखो unit 2.3 में supply बुला है price के बनने से seller अपने पास जो quantity available है वो जाधा sale करना चाह रहा है तो readily available चीज़ों में से कुछ चीज़े sale के लिए offer हो रही है clear है तो यहाँ पर हम बात कर रहे है expansion of supply की यहाँ पर क्या होएगा expansion of supply यह वाला पार्ट हमने दूसरे वीडियो में cover कर लिया है जहाँ पर changes of demand expansion contraction increase decrease of demand उस वाले पार्ट में supply का भी expansion और contraction वो सब चीज़े cover कर रखिए उस वीडियो को देख लीजे एक बार उसके बाद में factors affecting supply क्या यह फिर से unit 2.1 के जैसा नहीं लग रहा factors affecting demand के जैसा ही factors affecting supply खुद का प्राइज फिर related goods का प्राइज फिर government फिर technology यह सब चीज़े है क्या है तो देखो पहला factor हमेशा क्या रहेगा PX खुद की प्राइज फिर related goods की प्राइज अपने यहाँ पर दूसरे कुछ goods बन रहे होंगे तो उनकी प्राइज उसके बाद मैं technology है क्या अच्छा मेरे को एक बात बता ना इन बाकी लोगों के वज़े से increase या decrease हो जाएगा supply में यह जो बाकी की चीज़े और इसके जैसे क्या होगा expansion या contraction क्लियर है क्लियर अब देखो यहाँ पर पढ़ाने जैसा अब कुछ बचता नहीं है अगर तुमक से वही चीज़े रिपीटोरिया supply के लिए क्लियर है क्या है हूं उसके बाद उसके बाद यह वाले पार्ट में जाओ कि देखो वहाँ पर elasticity में सबकी elasticity calculate करना था अब को demand वाले पार्ट में सभी की elasticity पढ़ने को है कि सप्लाइ वाले पार्ट में सिर्फ और सिर्फ प्राइस elasticity ऑफ सप्लाइ है कि देख लो एक बार है कि है कि इतना ही इतना ही पढ़ना है आपको जो कि एक पॉजिटिव नंबर आने वाला है है क्या एवरीबडी है क्या ऐसा ही पिटा उसके बाद पता है क्या होने वाला है फॉर्मूला क्या है पता है क्या आपको सेम फॉर्मूला है खतम यह पढ़ाने की जरूरत है आपको भी तो यह वाला पोर्शन अभी ट्राइ करो घर पे इसके बाद में एक डाइग्राम सिर्फ सप्लाइ में अलग आता है देखो अच्छा सप्लाइ के इलास्टिस्टी के डाइग्राम से भी देख लो पाच डाइग्राम से जुस्ट लाइक प्राइस इलास्टिस्टी ऑफ डिमांड इसके भी पाच डाइग्राम है कैसे कैसे देखो पहला डाइग्राम दिखा यह दूसरा डाइग्राम दिखा फॉर्स्ट थॉर्ड फिफ्ट डियाग्राम समझ में आया क्या अब इन बिट्विन क्या है यह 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 से नजदी करेगा यह वाला डियाग्राम लेज दन वन आएगा यह यह लेज दन वन आएगा और इधर जो आएगा वो मोर दन वन रहेगा ठीक है एक मिनट देना मेरेको एक मिनट देना सिर्फ बाके चलो यह डाइग्राम बन गए क्या देखो यह जीरो है यह लेज दन वन है इकोल टू वन है यह ग्रेटर दन वन है और यह इंफिनिटी यह बराबर है क्या इलास्टिसिटी यहां पर चेंज होने आला है क्यांटिटी आवाज आ रही है बरो बरे क्या यह सब चीजे समझती है क्या और यह पर्फेक्ली कंपेटिटीव में है सेम उदर भी है सेम डाइग्राम उदर भी देको पर्फेक्ट कंपेटिशन में भी है और एलास्टिसटी उदर भी है उदर पहले नमबर का डाइग्राम मिलेगा डिमांड में आपको क्लियर है कि यहां तक का बार्ट क्लियर हुआ सब कर अब देखो जो Elasticity 0 आया है और लेस दन वन आया है जहां पर Elasticity 0 या फिर लेस दन वन आया है वो कर्व जो है वो कैसा कर्व है स्टीपर कैसा कर्व है वो और जहां पर Elasticity इंफाइनाइट आया है वो कैसा कर्व है फ्लाइटर मोर दन वन भी आया है तो फ्लाइटर क्लियर रहे है Elasticity of Demand में भी सेम और सप्लाइट में भी सेम अगर उन्होंने बुला बताओ एक फ्लाइटर कर्व है तो Elasticity कैसा रहेगा तो कैसा रहेगा भाई Elasticity इस दो वैल्यूज यह एक लियर गया आई होब यह कुश्चन समझाए आपको यह लिख लो आपके पास यह लिखा हुआ नहीं होगा नहीं तो एक स्क्रीशाट ले लो डन क्लियर रहेगा स्टीफर में Elasticity कम रहेगा और फ्लाइटर में Elasticity जादा रहेगा अर्व गेटिंग अपॉंट एवरीबडी इस आट ओके आवाज आ रहा है एवरीबडी कम आन शली तो हो गया सप्लाय वाला पार्ट भी खत्म हो गया और उसमें एक डाइग्राम यह दिया है आपको देखो भला अ कि ऐसा एक डाइग्राम दिया है क्या इस इस इदर Elasticity जादा है नीचे के साइड Elasticity जादा है और उपर कम होते जा रहे बरावरे क्या अगर आपके पास इतना प्रोडक्शन करने की कैपसिटी है आप प्रिड्यूस कर सकते हो और आपको बूला जाए कि क्यूट टू प्रिड्यूस करिए तो वह प्रिड्यूस करने के लिए आपको शायद नया नया प्लांट प्लांट Nप मजीन लाने के लिए आपको पैसा लगेगा पैसा लगेगा तो आप कहां से कुस्ट करोगे प्रोडक्स है बरोबर तो इसकर क्या हो जाएगा प्राइज ऐकदम से बड़ जाएगा आला का लक्षाद तो इस डिस्कुशन को क्या करना है इसको क्या करिया है चैप्टर 3.1 के बाद वापस रेफर करना हूँ फिर से पढ़ना एक बार अल्राइट क्लियर अंदस्वे वी हाव कंप्लिटेड यूनिट 2.1 2.3 और 2.2 का जितना रिक्वाइड है वो चीज़ कर लिया है सिब बचा है लॉब डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी उसको कवर कर लेते तुरण